हेलो हाय, कैसे हो सारे? उम्मीद है बढ़िया ही होगे। मैं हूं सौरभ उप्रेती। तो एक कमाल की वीडियो में तुम्हारा फिर से स्वागत करता हूं यार। देखो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कौन सी बुक्स हमको फॉलो करनी है जिससे हम बहुत अच्छे डिसेंट से नंबर ले आएँ, जो हमारा एम है। अल्टीमेट एम हमारा क्या है, 95% लाने हैं, 90 से ऊपर लाने हैं। मुझे हर बच्चे का अपना अपना एम होगा, पर उसको ये नहीं पता है कि यहाँ तक पहुँचने के लिए मुझे कौन-कौन सी किताबों को फॉलो करना है। ठीक है, अब कौन-कौन सी किताबें, मतलब मेरा दोस्त कर रहा है आर डी शर्मा, मेरा एक दोस्त कर रहा है आर एस अग्रवाल, मेरा एक दोस्त कर रहा है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, तो मुझे कौन से करने चाहिए, कौन सा एक बेस्ट तरीका है। ठीक है, ये ये चीज़ें फॉलो कर ली और उसके बाद मैं 95% बोर्ड के पेपर में लेके आ गया, तो ऐसा कौन सा तरीका है, तो उन्हीं किताबों के ऊपर बात करेंगे कि हाँ ये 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 रिसोर्स तुम फॉलो करो, इसके बाद तुम्हें एक एक्स्ट्रा पन्ना इंक्लूड करने की जरूरत नहीं है और तुम्हारे अपने आप अच्छे नंबर आ रहे होंगे। तो उस चीज़ के ऊपर हम बात करेंगे कि हाँ कौन-कौन से सफिशिएंट रिसोर्स हैं, मिनिमम रिसोर्सेज कौन-कौन से हैं और जो कि सफिशिएंट होंगे। ठीक है, क्योंकि यही चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि एक सफिशिएंट नंबर ऑफ रिसोर्सेज तुम्हें मिले, क्योंकि देखो अंधा सागर है, आपके पास एन नंबर ऑफ चीज़ें हैं, आपको उसमें से खुद सेलेक्ट करना पड़ेगा कि हाँ इससे पढ़ना है, इससे पढ़ना है, इससे पढ़ना है। वो जितने कम होंगे उतना तुम्हारे लिए बढ़िया होगा, वरना फंस जाओगे। ठीक है, तो इसी चीज़ के ऊपर हम बात करेंगे आज कि 95% तक लाने के लिए। और देखो यार, मैं खुद डिसेंट नंबर ला रखा हूँ अपनी class 10th में, ट्वेल्थ में। ठीक है, कभी पूछोगे मेरे से बाद में बता दूंगा तुम्हें आराम से कितने नंबर आए थे, क्या मार्क्स वार्क्स थे। पर एक डिसेंट नंबर लाने के लिए मुझे पता है कौन कौन सी चीज़ें फॉलो करनी है, जितनी चीज़ें फॉलो करके इतने डिसेंट नंबर आ जाते हैं, ज़्यादा झंझट में पड़ने की जरूरत नहीं है। तो इसी चीज़ के ऊपर हम बात करेंगे कौन कौन सी बुक्स को हमको फॉलो करना है। ठीक है, तो एक अच्छा डिस्कशन होने वाला है। ठीक है, तो देखते हैं जरा क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी पड़ेंगी। ठीक है, अंधी किताबें नहीं करनी है, कहने का मतलब ये है। ठीक है, अब देखो सबसे पहली बात, एक छोटी सी चीज़ तुम समझ लो, तुमको अगर यहाँ तक पहुँचना है, देखो अगर तुम्हें इससे नीचे रुकना है तो कोई बात नहीं, अगर तुमको इस मार्क तक पहुँचना है तो तुमको क्या करना पड़ेगा, तुमको एक छोटा सा काम करना पड़ेगा। जो तुम्हारे रिसोर्सेज होंगे ना वो मिनिमम होने चाहिए। मिनिमम रिसोर्सेज मतलब तुमको पता होना चाहिए मुझे एनसीईआरटी पढ़नी है, एनसीईआरटी के बाद ये पर्टिकुलर रेफरेंस बुक को फॉलो करना है। ठीक है, मेरा ये सब्जेक्ट प्रिपेयर हो गया, लास्ट में पीवाईक्यू करके पेपर दे के आना है। ठीक है, तुम्हें इतना क्लियर होना चाहिए। अगर तुम्हें ये होगा कि यार मैथ अगर मैं कर रहा हूँ तो एनसीईआरटी भी करूँगा, आर एस अग्रवाल भी करूँगा, आर डी शर्मा भी करूँगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी करूँगा, यहाँ से ये मटेरियल भी करूँगा, ये कोचिंग से भी करूँगा, ना फंस जाओगे। ठीक है, और यही एक रीजन होता है कम नंबर आने का। ठीक है, तो आपका क्या एक छोटा सा मंत्र होगा, इस मंत्र को याद रख लो, you have to follow minimum resources. ठीक है, minimum resources and maximum revision. ठीक है, क्या करना है, मिनिमम रिसोर्सेज को फॉलो करना है और मैक्सिमम रिवीजन करना है। और एक छोटी सी कहानी तुमने इसके ऊपर सुनी भी होगी, मैं तुम्हें फिर बता देता हूँ, कई बार तुमने सुनी है। कहानी क्या है वो, वो कहानी ये है कि यार देखो, तुम्हें अगर मान लो मैंने कहा कि यार एक लकड़हारा था, उसको कहा जाओ जंगल में पेड़ काटो, तो वो क्या करता है, नौ घंटे तक अपनी आरी को खींचता है, एक घंटे में काट देता है, ठीक है। तो तुम्हें वही नौ घंटे वाला काम करना है, ठीक है। तुम्हें इतना कंसिस्टेंट रहना है, तुम्हें लिमिटेड रिसोर्सेज को फॉलो करना है और अपना काम कर देना है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि मिनिमम रिसोर्सेज को फॉलो करो और मैक्सिमम रिवीजन करो, ठीक है। तो ये चीज़ तुम समझ गए हो, ठीक है। तो जितनी ज़्यादा तुम किताबें ला रखे हो अभी खरीद के, ठीक है, यूज करो उनको। यूज कैसे करना है वो भी बता दूंगा तुम्हें मैं, अगर तुम जानना चाहोगे। पर मिनिमम रिसोर्सेज फॉलो करने हैं और मैक्सिमम टाइम्स ऑफ रिवीजन मुझे करना है, ठीक है भैया। ये चीज़ तो मैं समझ गया हूँ आपने जो बताई। तो अब देखो, एक गोलू बच्चा था, ठीक है, उसकी स्ट्रेटेजी क्या थी? उसकी स्ट्रेटेजी थी, वो मैथ में फॉलो कर रहा था किताबें जो उसकी टीचर्स ने उसको बताई थी। एक आर डी शर्मा कर लेना बोला तो आर डी शर्मा करने लग गया वो, आर एस अग्रवाल कर लेना बोला वो भी करने लग गया, एन सी ई आर टी करने लग गया, ठीक है। ऐसी ही वो साइंस में आया तो लखमीर सिंह करने लग गया, अरिहंत की रेफरेंस बुक लेके आ गया वो करने लग गया, और यही सेम काम वो अदर सब्जेक्ट्स में करने लग गया, ठीक है। अब वो ये काम करने लग गया अगर सारे सब्जेक्ट्स में, तो दिक्कत क्या आई, लास्ट तक वो यही नहीं समझ पाया कि उसने कहाँ से क्या पढ़ा था, कब पढ़ा था, ठीक है। तो खुद कन्फ्यूज हो गया वो, और उसके कैसे मार्क्स आए होंगे, डिसेंट तो नहीं है ना, तभी उसका नाम क्या है, गोलू, ठीक है। तो गोलू बच्चा ऐसा ही करता है, ठीक है। तुम्हें ऐसा नहीं करना है ना, तुमको कैसा बनना है, तुमको बनना है चक्कू बच्चा। चक्कू बच्चा क्या होता है, चलो देख लेते हैं फिर, ठीक है। अब बताता हूँ तुम्हें डिसेंट स्ट्रेटेजी क्या होती है जो राम ने फॉलो करी, ठीक है। गोलू वाली स्ट्रेटेजी अपने को फॉलो नहीं करनी है, हमको अनंत किताबें नहीं करनी है, हमको मास्टरी नहीं करनी है, हमको सिर्फ नंबर लाने हैं, तो ठीक है, हम उस चीज़ के ऊपर काम करेंगे। अब देखो राम की स्ट्रेटेजी क्या थी, उसने सारे सब्जेक्ट में सबसे पहला काम करा एनसीईआरटी फॉलो करी। क्या करी, एनसीईआरटी फॉलो करी। ये तुम्हारी बाइबल है, ठीक है, तुम्हें ये किताब आती है, तुम्हें सब आता है। लास्ट में क्वेश्चन यहीं से उठ के आएंगे, सवाल यहीं से पूछे जाएंगे, तुमको क्यों करनी है अनंत किताबें, ठीक है। तो उसने एनसीईआरटी फॉलो करी, तुम्हें क्या करना है, एनसीईआरटी फॉलो करनी है। अब देखो हर सब्जेक्ट के लिए तुम्हें बता देता हूँ बेसिक बेसिक अभी, अगर तुमको ये चीज़ डिटेल में चाहिए कि हाँ पर्टिकुलर मैथ है, इस सब्जेक्ट को मुझे कैसे करना है, हर सब्जेक्ट में तुम्हें डिटेल में चाहिए, तो ये चीज़ मैं तुम्हें बता दूंगा। तो देखो मैथ में तुमने करी सबसे पहले एनसीईआरटी, ठीक है। एनसीईआरटी के साथ में तुमने एक साइड बुक लगा ली एनसीईआरटी एग्जाम्पलर। क्या करा तुमने, एनसीईआरटी का एक चैप्टर पढ़ा, उसके कॉन्सेप्ट वगैरह देखे, चाहे तुम वीडियो से देखो, चाहे खुद पढ़ो, चाहे तुम्हारे टीचर पढ़ा रहे हो। तुमने एनसीईआरटी की सारी एक्सरसाइज कर ली, एग्जाम्पल्स कर लिए उसके, उसके बाद एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से प्रैक्टिस कर ली, ठीक है। तो इतना काम तुम मैथ में कर लोगे, सफिशियंट है। सेम काम तुम्हें साइंस में क्या करना है, एक रेफरेंस बुक फॉलो करनी है, कोई भी रेफरेंस बुक होगी जिसमें तुम्हें अच्छी डेफिनेशन लिखी होंगी। अब तुम साइंस का पहला चैप्टर एनसीईआरटी से लाइन बाय लाइन पढ़ोगे, उसके बाद तुम देखोगे कोई अच्छी डेफिनेशन, अगर मान लो एनसीईआरटी में केमिकल रिएक्शन की डेफिनेशन अच्छी नहीं लिखी है, तुम्हारा पहला चैप्टर है, तो तुम क्या करोगे, रेफरेंस बुक में वो डेफिनेशन लिखोगे और अपने नोट्स अच्छे अच्छे बना लोगे, ठीक है। ये चीज़ें तुम्हें बाद में बताऊंगा मैं कैसे तुम्हें ये सब चीज़ें करनी है। सेम चीज़ एनसीईआरटी में क्या करना है, तुम्हें एसएसटी में सारी एनसीईआरटी को पढ़ना है, सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ना है, ठीक है। और एक एवरग्रीन की बुक आती है, ठीक है, बुक कहाँ पे दिखेगी, कैसी दिखती है वो बुक, वो बुक तुम्हारी कुछ ऐसी दिखती है, ठीक है। ऐसी बुक तुम्हारी वो दिखती है, इस बुक को तुम्हें लेना है और इसमें से देखो एनसीईआरटी पढ़ी, उसके बाद इस चैप्टर के क्वेश्चंस क्या क्या बन रहे हैं, किस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, उनके की पॉइंट, हेडिंग, वो चीज़ें आपने याद कर ली। सेम इंग्लिश हिंदी में तो तुमने एनसीईआरटी करी और हर चैप्टर की अपनी एक समरी बना ली एक एक पेज के अंदर, और लास्ट में पेपर के टाइम पर उसको पढ़ के चले गए। और इस चीज़ को अगर तुम्हें अच्छे से डिटेल में चाहिए कि हाँ मैथ को ऐसे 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 करके करना है, साइंस को ऐसे करना है, तो ये डिटेल में वीडियो मैं तुम्हारे लिए बना दूंगा, ठीक है। पर क्या क्या सोर्सेज क्या क्या फॉलो करने हैं, सिर्फ इतने सोर्सेज जो तुम्हारे सामने अभी लिखे हुए हैं, तुमको ये फॉलो करने हैं। इसके अलावा तुम्हें सिंगल चीज़ नहीं करनी है, एनसीईआरटी करनी है। किसी किसी में एक रेफरेंस बुक लगा लोगे तो रेफरेंस बुक सिर्फ रेफरेंस के लिए होगी, ना कि उसमें मास्टरी करने के लिए, ठीक है। और लास्ट में जब हमारा रिवीजन का टाइम आएगा तब हम पीवाईक्यू की बात करेंगे, मैं तुम्हें सब चीज़ बताऊंगा। पीवाईक्यूज होते हैं तुम्हारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, तो लास्ट में पिछले सालों में तुम्हारे क्वेश्चंस बोर्ड के द्वारा पूछे गए, वो चीज़ें मैं बताऊंगा तुम्हें आगे जैसे चलोगे, जुड़े रहना। बाकी यार देखो ये ये चीज़ें तुम्हें अभी फिलहाल फॉलो करनी है और सिर्फ इतनी चीज़ें करोगे, उसके बाद रिविजन की बात करेंगे वो बाद में करेंगे, ठीक है। पहले इतनी चीज़ें करो, तो ये चीज़ें तुम समझ चुके हो, ठीक है। अब देख लेते हैं यार, और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर तुम्हारी जो सामने बनी हुई है कुछ ऐसी दिखती है, देखो ऐसी तुम्हारी एनसीईआरटी एग्जाम्पलर दिखती है। अब देखो स्ट्रेटेजी की क्या बात होती है, एक चीज़ तुम्हें बता देता हूँ, तुम स्ट्रेटेजी स्ट्रेटेजी करते रहते हो, ठीक है। तुम अनंत वीडियो देख चुके हो यूट्यूब पे स्ट्रेटेजी के ऊपर, एक घंटे में ये सुबह इतने बजे उठूंगा, ये करूंगा, ये करूंगा, ये करूंगा, इस टाइप की तुम यार कितनी वीडियो आज तक देख चुके होगे। पर ठीक है, तुम्हें आउटपुट उससे कितना मिला है तुम भी जानते हो, तभी तुम ये वीडियो को देखने के लिए आ रखे हो। तो देखो एक चीज़ तुम्हें बता देता हूँ, जो तुम्हारे टॉपर्स होते हैं उनके पास अपनी अलग अलग डिफरेंट स्ट्रेटेजी होती है। मान लो एक टॉपर तुम्हारा 99 ला रखा है, मान लो वो सुबह पढ़ता होगा, शाम को सो जाता होगा। एक अगला टॉपर होगा वो भी 99 ला रखा है, पर वो रात को पढ़ता होगा, सुबह सो जाता होगा। Different topper follow different strategy, ठीक है। हर टॉपर की अपनी स्ट्रेटेजी होती है, तभी तो उसने टॉप किया भाई। और तुम सोचोगे कि यार मैं इसकी स्ट्रेटेजी उठा के फॉलो कर लूंगा, मैं कर लूंगा टॉप, पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तुम्हें अपनी स्ट्रेटेजी खुद बनानी पड़ेगी, ये चीज़ को ध्यान में रखो। But loser have some common mistakes, ठीक है। पर जिसके नहीं आते ना नंबर, उसकी कुछ कॉमन मिस्टेक होती है। दिन भर फोन चला रहा होगा, वो पढ़ नहीं रहा होगा, वो कोचिंग नहीं जा रहा होगा, स्कूल का मटेरियल फॉलो नहीं कर रहा होगा, एनसीईआरटी फॉलो नहीं कर रहा होगा। ये कुछ कॉमन मिस्टेक्स है तुम्हारी, ठीक है। जो कॉमन मिस्टेक्स होंगी वो जो करेगा वो फेल हो जाएगा। पर डिफरेंट टॉपर है जो डिफरेंट स्ट्रेटेजी, तो तुम किसी की स्ट्रेटेजी भी सीधा नहीं उठा सकते हो। और अगर कोई फेल हो रहा है तो उससे तुम उसके फेलियर से सीख सकते हो, क्योंकि वो लिमिटेड चीज़ें हैं फेल होने वाली, पर आगे बढ़ने वाली अनंत चीज़ें हो सकती हैं, क्योंकि तुम्हारा गोल ये है तुम यहाँ से भी आ सकते हो, यहाँ से भी, यहाँ से भी, आगे पीछे दाएं बाएं कहीं से भी जा सकते हो। तो ठीक है, ये चीज़ें याद रखना, different topper follow different strategy, but loser have some common mistakes. तो स्ट्रेटेजी के पीछे भी ज़्यादा नहीं भागना, अपनी स्ट्रेटेजी खुद बनानी है, ठीक है। अब आगे हम बात कर लेंगे, चलो अगर तुमने इतनी चीज़ें समझ गए तुम अब, ठीक है, राम शाम की स्ट्रेटेजी चल गई, गोलू बच्चा नहीं बनना है, राम बच्चा बनना है मुझे, प्लस मुझे ये ये मटेरियल सिर्फ फॉलो करना है, मैथ में एनसीईआरटी, साइंस में एक रेफरेंस बुक के साथ एनसीईआरटी, मतलब एनसीईआरटी हर जगह फॉलो करनी है, कहीं रेफरेंस बुक फॉलो करोगे जस्ट फॉर रेफरेंस के लिए फॉलो करना है। अब कैसे फॉलो करना है, कैसे पढ़ना है, अगर ये चीज़ जानना चाहते हो तो ठीक है, ये चीज़ के ऊपर भी मैं एक डिटेल वीडियो बना दूंगा। मान लेना इसी वीडियो का पार्ट टू होगा वो। अभी तुमने मैंने तुम्हें सोर्सेज बता दिए, अब वो सोर्सेज को यूज कैसे करना है वो भी मैं तुम्हें एक वीडियो के अंदर बता दूंगा। तो I hope चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। सिर्फ साइड बुक मैंने तुम्हें दो बताई, एक साइंस के लिए, एक सोशल साइंस में सेल्फ स्टडी वाली जो यहाँ पे बनी हुई है, मैथ में एनसीईआरटी एग्जाम्पलर कर लोगे तुम, या कहीं से अच्छे क्वेश्चंस मिल रहे होंगे वो कर लोगे, और बाकी तुम इतनी चीज़ें फॉलो करोगे तो तुम अपने मार्क तक, तुम्हारा मार्क क्या है, ये 95% वाला मार्क है, यहाँ तक पहुँच जाओगे। और इसके लिए तुम्हें क्या चाहिए, इसके लिए सिर्फ तुम्हें चाहिए minimum resources, maximum revision. Revision की बात करेंगे, पहले रिसोर्सेज को पूरा करो, और रिसोर्सेज मैंने तुम्हें अभी बता दिए हैं, ठीक है। आई होप चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। बाकी वीडियो अच्छी लग रही है यार, ठीक है, दोस्तों को अपनी फैला दो, और बाकी चलो ठीक है, तुम्हें पढ़ना है मेहनत से पढ़ो और यहाँ तक पहुँचो, ठीक है, यहाँ तक पहुँचना है तुझे और मैं ले जाऊँगा तुझे यहाँ तक, ठीक है। तो बाकी ठीक है, चलो ओके, बाय बाय।